कॉंगनिस ने अपनी दूसरी डिस्ट जारी गर अब तक कुल 229 उमिद्वारों के नामों का अयलान कर दिया है खाते गाउं से धीपक जोशी को टिकेट दिया गया है जो पुर्व सीम कैलास जोशी के बेटे हैं वई भोपाल दक्षर पशिम से पीसी शर्मा, मुरायना से दिनेश गुर्जर, भिंड से चौधी राकेश चतुरवेदी, ग्वालेर से सुनील शर्मा, दतिया से राजेंद्र भारती, गोना से पंकच कनेरिया, बीना से निर्मला सप्रे, सागर से निधी जैन, दमों से भारत मिलन पांडे, मैहर से धर्मेश घई, रीवा से राजेंद्र शर्मा, सीधी से ग्यान सिंग, जबलपुर कैंट से अभिशेक, चौक से चिंटू पहले लिस्ट में टिकेट गवाने वाले नर्मदा प्रसाद प्रजापती, गोटे गाउं से उमिद्वार बनाए गए हैं, वही हो शंगाबाद से गिर्जा शंकर शर्मा, भुपाल उत्तर से आतिफ अकील पर कॉंग्रस ने इस बार बड़ा दाउं खेला है इधर सागर में बहु और जेट के बीच सीधे वो काबला है, कॉंग्रस ने निधी सुनील जैन को टिकेट दिया है तो वहीं बीजेपी ने शलिंद जैन को अपना उमिद्वार बनाया है